गर्याबन जिला की सुदूर अंचल देवभोग ब्लॉक में इन दिनों किसानों के लिए बीज की समस्या बनी हुई है जहां एक तरफ कुरोना का दौट चल रहा है तो वहीं किसान अपनी अगामी फसल के लिए खेती की प्रारंबिक तयारी कर लिए हैं समिती केंद्रों में सबेरे से ही भीड लग रहा है वहीं भीड में सोसल डिस्टेंसिंग का कोई ध्यान नहीं रखा जा रहा है 15 अप्रेल से सुरू हुए खाद बीज वितरन में अभी तक केवल 515 किसानों को ही खाद बीज उपलब्द कराया जा सका है वहीं हजार से अधिक किसान समिती के चक्कर काटने को मजबूर है जबकि बोनी में अभी बस 15 दिन ही सेस रह गए हैं समिती प्रबंधक की माने तो समिती में राजेस्वरी 5204 एचेमरी 1010 सही 36 गर सुगंद बीज उपलब्द है कितने किसानों को खाद बीज मील चुका और कितने किसान सेस हैं और क्या समस्या है यह समस्या कब तक के हल हो जाएगा यह समस्या बस अभी तो वर्तमान के लिए सब धान है लेकिन किन्तु इसका लेवाल नहीं है वहीं हजार एक सड़ना महा माया आधि बीज का मांग होने के बाद भी बीज निगम से उपलब्द नहीं हो पा रहा है किसान समिती में बीज उपलब्द नहीं होने के कारण नीजी दुकानों में सरकारी दाम से डेड़ होना अधिक देकर बीज खरीदने को मजबूर है किसान कितने दीन से आप चक्तर लगा रहे हैं जोग से यहां चालू हुआ है करणा लिखाने में बाला उस दिन से हम आ रहे हैं विज आपको नहीं मिला है आपको हमको धान एक बीज धान नी मिला है और भूने का समय आ गया हम कहां से धान लाइए गरिया बंदेभोग से जैविला सर्मा का रिपोर्ट चतिसकर विजन टीवी